वेटरन लीडर्स कल परसों जो दिल्ली में चर्चा किए थे, चर्चा के अंदर एक विकल्प निकल के आया। अमित शाह जी यही बोले, जो आप शेड्यूल का बात कर रहे, एक शेड्यूल एक स्टेट में, एक प्रांत में अगर कोई छोटा सा एरिया, छोटा सा एरिया उसको कोई प्रोटेक्शन देना है, इसके लिए वो सिक्स शेड्यूल बनाते हैं। मगर हम पूरा लद्दाख को Constitutional Safeguard बनाएंगे। हम आपको कोई चिंता नहीं करना चाहिए। जो आप लोग मांग रहे उससे ज़्यादा विकास हम लद्दाख में करना चाहते हैं। हमारा ऊपर, मोदी जी के ऊपर विश्वास रखिए। मोदी जी जैसा यूटी बनाया वैसा लद्दाख का जनता का विकास भी हो, लद्दाख का प्रोटेक्शन करना, लद्दाख को सेफगार्ड करना नरेंद्र मोदी की सरकार कटिबद्ध है। ये सबके सामने आदरणीय अमित शाह जी जो डेलीगेट के, डेलीगेशन के सामने बताए। जो आज एपेक्स बॉडी, जो वेटरन लीडर्स, जो रिलीजियस लीडर्स, जो भी आज निर्णय लेके इलेक्शन का प्रोसेस में भागीदार होने के लिए, स्मूथ चलने के लिए जो एक्सेप्ट किया है, भारत सरकार के ओर से मैं सब लोगों को, आप लोगों को धन्यवाद देता हूं। नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह जी के यही बताए, जो आने वाले दिन में जो कॉन्स्टिट्यूशन सेफगार्ड के विषय पर भारत सरकार जो निर्णय ले, लेने वाला है, not only consultation, we will take consent of the Leh and Ladakh का जनता का कंसेंट लेके हम इसको प्रोटेक्शन करेंगे, ऐसा बताए। हमारा मन साफ है, मैं बताना चाहता हूं, हमारा मन साफ है इस विषय पर भी। लद्दाख जनता के आकांक्षा पर हम पूरा सम्मान करेंगे और लद्दाख के जनता प्रतिनिधियों के साथ, प्रमुख लोगों के साथ हिल डेवलपमेंटल काउंसिल के चुनाव में पूरा होने के बाद हम दिल्ली में बुलाएंगे, बातचीत करेंगे। जो भी भारत सरकार का सोच है, उनके सामने रखेंगे। उनके कंसेंट लेकर, उनका कंसेंट लेकर, क्योंकि अभी इलेक्शन कोड है, अभी कुछ बोल नहीं सकते। आर्टिकल 370 हटाना, लद्दाख को अलग प्रांत का दर्जा देना और शांति कायम रखना दो प्रांतों में, क्योंकि जो खतरा है आप सब लोगों को मालूम है, पड़ोसी देश कैसा कैसा आर्टिकल 370 हटाने में क्या क्या स्टेटमेंट दिया आप सब लोगों को मालूम है। इसी दृष्टिकोण में कितना समय लगा आप सब लोगों को मालूम है शांति लाने में। उसके बाद कोरोना लगभग 8 महीने से कोरोना है। कोरोना में हर व्यक्ति का, हर परिवार का, हर प्रांत का, हर देश का, सारी दुनिया में जो भी स्ट्रैटेजी था उसमें कुछ नहीं कर पाया। सभी काम ठपा पड़ा हुआ है, सभी काम रुक गए हैं। इसीलिए लद्दाख का जनता ये सोचना चाहिए। मैं अनुरोध करना चाहता हूँ, हमारा काम करने में कोई कमी नहीं करेंगे।